Hello children, how are you? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। डियर चिल्ड्रन, आज हम पढ़ने वाले हैं class 7 English 3.1 tartary. जी हाँ, ये बहुत ही प्यारी सी पोएम है जिसे लिखा है डी ले मेर, मतलब पूरा नाम है इनका Walter de la Mare. Okay children, Walter de la Mare, इन्होंने ये पोएम लिखा है। एक इमेजिनरी लैंड है जिसका नाम है tartary. हम पोएम समझाने से पहले आपको पहले बता देते हैं कि इस पोएम में क्या है। एक इमेजिनरी लैंड है, एक मतलब बस कल्पनाओं की दुनिया जो है, ठीक है, एक इमेजिनरी लैंड है जिसका नाम क्या है, tartary. अब उस tartary जो एक किंगडम होता पोएट का, वो बता रहे हैं कि अगर मैं उस, अ, tartary का राजा होता तो क्या होता, मेरे पास क्या होता, मेरे किंगडम में क्या होता, लोग कैसे होते, मेरा रात का खाना कैसा होता, मैं मतलब कैसे, मेरा लाइफस्टाइल कैसा होता मेरा, वही यहाँ पे ये बता रहे हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं, लाइन टू लाइन इसको पढ़ते हैं। ओके और चिल्ड्रन, आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारी पोएम या हमारा जो भी एक्सप्लेनेशन अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियोस अपने फ्रेंड्स में शेयर कर देना। ओके, तो चलिए अब शुरू करते हैं, टाइम ज़्यादा न गंवाते हुए। हाँ, तो पोएट, पोएट आप क्या कह रहे हैं, if I were lord of Tartary myself and me alone. बोल रहे हैं कि अगर मैं tartary का लॉर्ड होता, tartary का राजा होता। tartary जो मैंने बताया आपको, tartary एक इमेजिनरी लैंड का नाम इन्होंने दिया है कि अगर मैं tartary का राजा होता तो मैं वहाँ पे अकेला होता, मैं वहाँ पे खुद एक अकेला मैं राजा होता, myself and me alone, मैं खुद वहाँ पे होता, मैं अकेला होता। Okay, my bed should be of, of ivory, my bed should be of ivory. मेरा जो बेड है, मेरा जो बिस्तर है, मेरा बिस्तर जो होता वो हाथी दांत का बना होता। ओके, हाथी दांत समझते हो ना, हाथी दांत का बच्चों जो भी कुछ बनता है बहुत कॉस्टली होता है। इसके लिए बोल रहे हैं कि मेरा जो बिस्तर होता ऐसा, अ, कोई वुड का नहीं होता, मेरा जो बेड होता, मतलब जो बेड जिस पे हम सोते हैं वो लकड़ी का नहीं बना होता, वो हाथी दांत का बना होता। सोचो कितना महंगा होता, वो बता रहे हैं। ओके, हाथी दांत का जो भी चीज़ बनता है बच्चों बहुत ही कॉस्टली होता है, इसलिए यहाँ पे बोला जा रहा है। तो मैंने क्या बोला एक बार फिर सुन लीजिए कि अगर मैं tartary का राजा होता तो मैं खुद वहाँ पे अकेला होता। ओके, मेरा बिस्तर हाथी दांत का बना होता। आगे, of beaten gold my throne. और बीटन गोल्ड मतलब बच्चों जो गोल्ड का शीट होता है, शीट, ओके, तो मेरा जो सिंहासन होता वो सोने के सोने के शीट से बना होता, मतलब पतला सोना जो होता है ना, ऊपर से कवरिंग होता उसका, वो जो लेयर ऊपर का जो शीट होता वो गोल्ड का होता। मेरा क्या सिंहासन। आगे चलते हैं, अभी पोएट क्या क्या इमेजिन करते हैं वो सब देखते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग है। एंड इन माई, देखिए wait, and in my court should peacocks flaunt. Flaunt मतलब बच्चों वैसे देखो शो ऑफ करना, मतलब क्या है कि मेरे कोर्ट में पीकॉक अपना डांस करके सबको दिखाती। पीकॉक, पीकॉक पता ना जब डांस करती तो बहुत सुंदर लगती है, उसके पूरे पंख पूरे फैल जाते हैं, गोल गोल पूरा ऐसे हिलाती रहती है। तो बोल रहे हैं कि पीकॉक जो है ये क्या करता, डांस करता। आई बात समझ में? हम्म, अब देखिए बच्चों, पी हैन की बात नहीं हो रही है, पीकॉक की बात हो रही है। ओके, पी हैन और पीकॉक का आपको समझ में आ रहा है ना, जेंडर चेंज मत कर देना। And in my forest tigers haunt, और मेरा जंगल होता, खुद का जंगल होता, उसमें टाइगर्स रहते। हॉन्ट, हॉन्ट मतलब उसमें एकदम फ्रिक्वेंटली आते जाते, आराम से आते जाते, उनको कोई डर नहीं रहता। टाइगर्स रहते, ऐसे ही आते जाते। हॉन्ट मतलब रहना, वहाँ पे रहते, चाहे जब आते जाते घूमते रहते उसमें। And in my pools great fishes slant. Slant मतलब मूव करना, ठीक है। Their fins athwart the sun. अब यहाँ पे क्या बोल रहे हैं पोएट, बोल रहे हैं कि मेरा खुद का पूल होता, मेरे पूल्स होते, मतलब मेरे तालाब होते, मेरी नदियाँ होती, उसमें ग्रेट फिशेस स्लैंट, उसमें बहुत सारे जो, उसमें बहुत प्यारी प्यारी मछलियाँ होती, फिशेस होती, इधर उधर मूव करती वो। और उनके जो फिन्स है, उनके जो पंख हैं, जब सन की रेस पड़ती, जब सन निकलता तो उनके पंख उससे सन की रेस पड़ती तो वो चमकता। ओके, समझ में आ रहा है? चलिए आगे चलते हैं। अब ये बोल रहे हैं, फिर से बोल रहे हैं कि if I were, wait a minute, if I were lord of Tartary trumpeters every day to every meal would summon me. Summon मतलब जैसे किसी को बुलावा भेजते हैं ना, वैसा, ठीक है। बोल रहे हैं कि अगर मैं टार्टरी का लॉर्ड होता, मालिक होता, वहाँ का राजा होता, तो जो ट्रम्पेटर्स है, ट्रम्पेटर्स मतलब बच्चों जो ट्रम जो ट्रम्पेट बजाने वाले होते हैं, एक म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट होता है, वो कुछ इस टाइप का होता है। मैं कोशिश कर रही हूँ आपको समझाने की।
ऐसे कुछ रहता है ये, ठीक है। यहाँ से आवाज़ निकलती है, यहाँ से ये लोग इसको बजाते हैं, ठीक है, ऐसा कुछ बना रहता है, ठीक है, आपने देखा होगा शादी वादी में, ठीक है। ये, ये इसको बजाने वाले को बोलते हैं ट्रम्पेटर्स, ओके। तो बता, बता रहे हैं कि हर खाने पे जब मेरा खाने का टाइम होता है ना, तो ऐसे सिर्फ ऐसे बुलावा नहीं जाता ऐसे कि हाँ राजा जी को बुला दो खाना खाने जाना है, ऐसे नहीं। जब मेरा खाने का टाइम होता तो ये, ये ट्रम्पेट बजता मेरे लिए, तब ये बजता तो मुझे पता चल जाता कि मुझे खाना खाने जाना है। आई बात समझ में? मेरे हर मील, मेरे हर भोजन के लिए जब मेरा खाने का टाइम होता खाने के लिए मुझे बुलावा कैसे जाता, ये ट्रम्पेट बजा बजा के। आई बात समझ में? जो एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है। And in my courtyard bray, और मेरे आँगन में ब्रे मतलब बच्चों होता है कि, अ, एकदम आवाज़ करना, ज़ोर ज़ोर से आवाज़ करना। मेरी कोर्टयार्ड में, मेरे आँगन में खूब आवाज़ होता है, ये ट्रम्पेट बजता रहता। आई बात समझ में? ट्रम्पेट बजता रहता और मैं खाना खाता, एंजॉय करता। कितना अच्छा इमेजिन किए हैं यहाँ पे पोएट। अब देखो, and in the evening lamps would shine yellow as honey, red as wine. Okay, अब ये बोल रहे हैं कि शाम का जो वक्त होता, जो लैंप जलती वो कैसा होता, वो हनी की तरह येलो येलो दिखता और, अ, शराब की तरह रेड रेड दिखता। कभी मतलब ऐसा लाइट उस पर जैसा पड़ता वैसा दिखता वो, कभी हनी जैसा येलो दिखता, कभी शराब की तरह रेड दिखता। While harp and flute and mandolin made music sweet and gay. जबकि और उसी बीच पता है क्या होता, हार्प भी एक म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट है, शायद उसको शायद वीणा बोलते हैं। हार्प, फ्लूट तो पता ही है, बांसुरी और मैंडोलिन भी एक म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट है। ये सब बजते और ये सब बजने से made music sweet and gay. और ये म्यूज़िक जो संगीत है एकदम, जब देखो कोई भी सॉन्ग आता है तो जब म्यू-, जब उसमें कुछ म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट जब बजते हैं तब तो सॉन्ग का मज़ा आता है ना। तो वही बता रहे हैं कि ये सब बजते म्यू-, म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट तो म्यूज़िक एकदम स्वीट और एकदम से गे हो जाता है। गे मतलब प्रसन्न चित्त, एकदम हैप्पी माहौल हो जाता है एकदम से। ओके, नेक्स्ट है, yes, if I were lord of Tartary I had wear a robe of beads. Robe मतलब बच्चों होता है एक बड़ा सा, देखो राजा महाराजा लोग जो कपड़े पहनते हैं पीछे से एकदम ऐसे, आ, पूरा उनके, उनका जो एंकल होता है ना, जो उनके, उनको जो पीछे का जो हील्स होते हैं ना, उसके भी नीचे तक वो एकदम ज़मीन पे ऐसे ऐसे गिरा हुआ रहता है, एकदम लूज गारमेंट होता है। और जिसको पीछे से कोई एक उठा के चलता है, वो राजा साहब आगे आगे चलते हैं और उनके कपड़े को कोई पकड़ लेता है पीछे से, उसको रोब बोलते हैं। ओके, तो ये बता रहे हैं कि अगर मैं Tartary का राजा होता, Tartary का लॉर्ड होता, तो मैं मोतियों का रोब पहनता, रोब मोतियों का, बीट्स का रोब पहनता, ये रोब है, रोब, ठीक। ऐसा गारमेंट जो कि एकदम ज़मीन पे टच होके रहता है और उसे पीछे से राजा का जो, जो राजा के लिए जो सब लगे हुए रहते हैं आदमी लोग, वो उसको पकड़ के चल, उसको उठा लेते हैं और वो किंग आगे से चलते रहते हैं, ठीक है। इस कपड़े को क्या बोला जाता है, रोब। तो बता रहे हैं कि वो बीट्स का बना होता, वो मैं पहनता। वो कैसा होता, कलर बता रहे हैं, white and gold and green they had be and clustered thick as seeds. Clustered, clustered मतलब बच्चों देखो जो एकदम पास पास, मतलब प्लेस्ड क्लोजली, ओके। अच्छा सुनो, वो हमारा जो कपड़ा होता जो रोब में पहनता इतना लंबा सा, वो सफ़ेद रंग का रहता, एकदम सुनहरा होता, गोल्डन कलर होता, वो ग्रीन जैसा, ये सब दिखता है, अलग अलग कलर उसमें दिखते, ठीक है। और उसमें जो, जो बीट्स जब लगाए गए रहते ना, वो एकदम पास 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 लगाए रहते, जैसे कि कोई सीड्स हो, ओके। देखो जैसे ऐसे बीट्स, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, ऐसे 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 ऐसे, एकदम पास पास में, एकदम दूर दूर नहीं, एकदम पास पास में। लगता कि वो गारमेंट नहीं, पूरा बीट्स ही है, पूरा दूर तक पूरा बीट्स। और बता रहे कि ऐसा, ऐसी फिटिंग होती जैसे कि बीज बोते हैं पास पास में, वैसा, ओके। हाँ, अब आगे चलते हैं। And the air should when the morning star I had done my robe and scimitar. Scimitar मतलब एक तलवार होता है, curved, okay, short curved sword होता है, एकदम ऐसा टेढ़ा मेढ़ा तलवार होता है ऐसे, ठीक है। मैं नहीं बना पा रही हूँ इसको, रॉन्ग। चलिए आप ध्यान दीजिए, बता रहे हैं कि यहाँ पे कि एंड एट शुड वेन, और जब मॉर्निंग होता, एकदम सुबह का टाइम होता, तो मैं क्या करता, मैं अपना वही रोब पहन लेता जो मैंने बताया, पीछे से लटका हुआ रहता कपड़ा, एकदम ज़मीन पे एकदम टच करता है वो कपड़ा पहन लेता मैं अपना रोब। और एक क्या ले लेता, स्किमिटर। स्किमिटर एक छोटा तलवार होता है, कर्व्ड होता है एकदम से, ठीक है, एकदम मतलब एकदम अच्छे से तैयार हो जाता। फिर क्या करते, and zebra seven should draw my car through Tartary's dark glades. देखो ग्लेड्स मतलब फॉरेस्ट। बता रहे हैं कि अब जब मैं तैयार हो जाता तो सेवन जेब्राज, जेब्रा मालूम है ना, उसका ये उसके पीठ पे कितना कलरफुल ऐसा डिज़ाइन रहता है, तो सेवन जेब्राज मेरी कार को चलाते। मतलब बच्चों जैसे आपने देखा होगा घोड़ा गाड़ी, बैलगाड़ी, तो यहाँ पर आप ऐसे समझो जेब्रा गाड़ी, ओके। आगे से सात घोड़े नहीं, आगे से सात जेब्राज रहते, सेवन जेब्राज रहते, वो इनके कार्ट को ड्रॉ करते, ऐसे खींच के लेकर जाते। आई बात समझ में? और कैसे Tartary के डार्क एकदम थिक जंगल से गुजरता मेरा, मेरी ये मेरा जेब्रा गाड़ी। आई बात समझ? जेब्रा गाड़ी मैं अपने से समझाने के लिए बोल रही हूँ, ओके। जैसे घोड़ा गाड़ी आप समझ रहे हो तो ऐसे आगे से जब जेब्रा लेके जा रहा तो जेब्रा गाड़ी हो गया ना हमारे समझने के लिए, ठीक है। तो एकदम घने <clears throat> <coughs> सॉरी, और ये डार्क ग्लैड्स, ग्लैड्स मतलब बच्चों फॉरेस्ट, तो एकदम से ठीक जंगल से गुजरता ये मेरी गाड़ी टेरिटरीज के, हमारा जो लैंड, अम, ये है वो उसके जंगल से निकलता। ठीक है, लास्ट हमारा स्टेंजा है। देखिए अब बता रहे Lord of the fruits of Tartary, her river silver pale, Lord of the hills of Tartary, glen thicket wood and dale. पहले यहाँ तक देख लेते हैं। बोले अगर मैं Tartary का लॉर्ड होता तो वहाँ के जो फल है ना उसका भी राजा होता, उसका भी मालिक होता मैं। उस जंगल में जो भी फ-, जो भी फ्रूट्स लगते हैं ना उसका भी मालिक होता। और वहाँ के जो रिवर्स है ना सिल्वर पेल, हल्के सिल्वर सिल्वर कलर की होती। ओके, और lord of the hills, Tartary में जो जितने हिल्स होते हैं ना, जो पहाड़ होते हैं ना, उसका भी मैं मालिक होता, उसका भी मैं लॉर्ड होता। अब क्या बोल रहे हैं, glen thicket wood and dale. देखो पहले ग्लेन का मतलब समझो। ग्लेन मतलब a narrow valley. Okay, narrow valley मतलब, अ, पतले पतले जो, अ, घाटियाँ हैं वो उसका, ठीक है, उसका मालिक होता। थिकेट जो वहाँ पे जो झाड़ होते हैं सब झाड़ियाँ उसकी, उसका मैं मालिक होता। और वहाँ के सब पेड़ों का मालिक होता, मतलब जंगल का। एंड डेल, डेल मतलब वैली, ऐसा बड़ा वैली, कोई भी वैली। ग्लेन मतलब पतला वैली, डेल मतलब ऐसा नॉर्मल वैली, सबका मैं क्या होता, लॉर्ड होता। Her flashing stars, her scented breeze. और हमारे Tartary, हमारे जो किंगडम होता उसमें Tartary नाम का जो किंगडम होता, जब रात होती तो स्टार फ्लैश करते, एकदम चमकते स्टार्स की, और ह-, ठंडी ठंडी खुशबूदार हवाएँ बहती, सेंटेड हवाएँ बहती, ब्रीज मतलब ठंडी हवा, वो हवाएँ बहती, आई बात समझ में, उसका मैं मालिक होता। ओके, हर बार नहीं बोला गया है मालिक होता, उसका लॉर्ड होता, वो एक बार ऊपर ही बोल दिया गया है इस स्टेंजा में शुरू में। Her trembling lake like foamless seas, her bird delighting citron trees in every purple vale. अब यहाँ पे बोल रहे हैं ट्रेम्बलिंग मतलब शिवरिंग। ओके, शिवरिंग बोल रहे हैं कि जो मेरे Tartary नाम के किंगडम में जो लेक होता ना, वो कैसा, लाइक फोमलेस सीज, ऐसा बिना झाग के सी के जैसा दिखता। मेरा जो लेक होता, मेरा जो झील होता ना, वो shivering lake, shivering trembling lake मतलब शिवरिंग, ऐसा, ऐसा मतलब पानी कभी आ रहा है जा रहा है, ऐसा एकदम ऐसा लग रहा है कि वो शिवर कर रहा है, कांप रहा है। ओके, वो कैसा दिखता, वो एकदम बिना झाग के, फोमलेस मतलब बिना झाग के सी की तरह, समुद्र के जैसा वो दिखता, उसका भी मैं मालिक होता। और एवरी पर्पल वेल, हर पर्पल वेल, हर पर्पल घाट, जो देखो वेल मतलब ही घाटी होता है, घाटियाँ, ठीक है, तो हर पर्पल घाटियों में जो सिट्रॉन ट्रीज होती, सिट्रॉन ट्रीज मतलब ऐसे पेड़ जिसमें खट्टे फ्रूट लगे होते, जैसे ऑरेंज हो, लेमन है, ऐसे बहुत सारे फ्रूट्स हैं जो खट्टे होते हैं, खट्टे मीठे दोनों होते हैं। तो बता रहे हैं कि पर्पल वैली में जो खट्टे ट्रीज होते उस पर जो चिड़िया बैठती बहुत आनंद करते, डिलाइट करते, वो बहुत खुश होते। ऐसा मेरा किंगडम होता, ऐसा मैं इमेजिन करता हूँ कि काश मैं tartary नाम के, tartary नाम का किंगडम का एक मैं राजा होता। ओके, तो आई होप चिल्ड्रन आपको समझ में आया होगा और उम्मीद करती हूँ चिल्ड्रन, देखो बच्चों मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर आपको Explanation पसंद आती है तो प्लीज़ उसमें, अ, आप कमेंट बॉक्स में आप लिख कर दीजिए, जिससे कि मेरा हौसला बढ़े और मैं आपका ज़्यादा से ज़्यादा बेस्ट देने की कोशिश करूँ। ओके चिल्ड्रन, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, हमारा 3.1 पूरा कंप्लीट हो चुका है, पूरा 3.1, 3.2, मतलब पूरा हमारा यूनिट 3 पूरा कंप्लीट हो चुका है। Thank you for watching.